नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच खेले जाने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो खेला जाएगा चौदह जून यानी कि आज शाम को सात बजे से राजशेखरा रेड्डी स्टेडियम विशाखापट्टनम में मुकाबला होने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक आपको मिल जाएगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। ध्यान रखना टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से है, पैंतीस हज़ार आठ सौ यूज़र हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इसी टेलीग्राम को जाकर आपको फॉलो करना है। ध्यान रखना टेलीग्राम पर आज जो मैच हो रहा है इंडिया वर्सेस जो श्रीलंका मैच है, टेलीग्राम पर चल रहे हैं लगभग पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा के गिव अवे बिल्कुल फ्री में आपको खेलने को मिल रहा है। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है फाइनल अपडेट के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स एक नज़र डाल देते हैं स्टेट्स पर। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स वैसे तो जो ये स्टेडियम है यहाँ पर गेंदबाजों का थोड़ा सा ज़्यादा बोलबाला रहता है, यहाँ पर पेसर स्पिनर दोनों चल सकते हैं, मतलब जो एडवांटेज यहाँ पर ज़्यादा मिलता है वो मिलता है गेंदबाजों को कंपेरिजन बल्लेबाजों के। तो आप टीम बना रहे हो, ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो, थोड़ा सा फोकस कीजिएगा बल्ले गेंदबाजों पर। वहीं पर हम बात करें रिकॉर्ड के आधार पर तो आप देखोगे टी ट्वेंटी स्टेट्स के आधार पर अगर हम देखें दोनों टीमों के, सॉरी अभी तक यहाँ पर जो मुकाबले खेले गए हैं वो दो मुकाबले खेले गए हैं, दोनों के दोनों मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर रहा है वो रहा है ओनली एक सौ चार रन का, जो कि क्लियरली आपको दर्शा रहा है पूरी तरह से गेंदबाजी अनुकूल विकेट है। हाईएस्ट यहाँ पर एक सौ छब्बीस बना था, लोवेस्ट यहाँ पर बयासी रन बने थे। अगर आप देखोगे स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दोनों जो मुकाबले हुए थे दोनों के दोनों डेढ़ सौ से कम रन के मुकाबले यहाँ पर खेले गए इंटरनेशनल मुकाबलों की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन अगर आप डोमेस्टिक रिकॉर्ड जो कि आईपीएल वगैरह होते हैं उन, उनके अगर आप रिकॉर्ड देखोगे तो तेरह मुकाबले यहाँ पर हुए हैं, उसमें से छः मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, सात मुकाबले बाद में बल्ले, बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर एक बैलेंस रहा है, मतलब एक सौ सत्तावन रहा है, हाईएस्ट दो सौ छः बना है, लोवेस्ट यहाँ पर बानवे बना है। स्कोरिंग पैटर्न से और भी अच्छे समझ में आता है। तो यहाँ पर आप देखोगे सबसे ज़्यादा जो रन बने हैं वो डेढ़ सौ से कम बने, छः बार मतलब डेढ़ सौ से कम रन यहाँ पर बने। वहीं पर एक सौ पचास से एक सौ उनसत्तर के बीच में दो बार बने, एक सौ सत्तर से एक सौ उननब्बे के बीच में तीन बार बने और एक सौ नब्बे से ऊपर दो बार बने। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि इस ग्राउंड पर एक सौ पचास के करीब स्कोर हमें इस, इस, इस ग्राउंड पर देखने को आज मिल सकता है। लास्ट के जो मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए उसमें जो रन बने थे वो बने थे एक सौ छब्बीस, एक सौ सत्ताईस और बयासी और चौरासी। इस बात को भी आपको थोड़ा सा नोट कर कर अपनी टीम बनानी है। बात कर लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। हेड टू हेड रिकॉर्ड में आप देखोगे दोनों टीमों के बीच में अभी तक जो मुकाबले हुए हैं सत्रह मुकाबले हुए हैं। इंडिया की टीम ने नौ मुकाबले जीते हैं तो साउथ अफ्रीका की टीम ने आठ मुकाबले जीते हैं। लेकिन लास्ट के जो पांच हेड टू हेड मुकाबले हुए हैं उसमें क्या हुआ है, लास्ट के पांच हेड टू हेड मुकाबलों में साउथ अफ्रीका ने जो लास्ट मुकाबला जीता था चार विकेट से जीता था, उसमें रन बनाए थे एक सौ अड़तालीस और एक सौ उनपचास साउथ अफ्रीका ने ईजिली बना लिए थे। उससे पहले जो मुकाबला हुआ था उसमें दो सौ ग्यारह, दो सौ बारह रन बने थे, वो भी साउथ अफ्रीका ने जीता था। फिर उससे पहले वाला मुकाबला भी साउथ अफ्रीका ने जीता था। फिर वहाँ से देखोगे इंडिया और इंडिया, तो कहने का मतलब ये है तीन और दो का यहाँ पर रेशियो रहा है, मतलब तीन मुकाबले साउथ अफ्रीका ने जीते लास्ट के पाँच मुकाबलों में से, दो इंडिया ने जीते। फिर अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें जो कि अलग अलग टीमों के साथ में, साउथ अफ्रीका ने अपने पांच लास्ट के पांच मुकाबलों में से पांचों के पांचों मुकाबले जीते हैं। इंडिया की टीम ने तीन मुकाबले जीते हैं लास्ट के पांच मुकाबलों से में से। अब फ्रेंड्स कुछ प्लेयर बैटल के बारे में भी मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ। अब प्लेयर बैटल में आप देखोगे ऋतुराज गायकवाड़ जब भी खेलते हैं साउथ अफ्रीका के बॉलर, मतलब रबाडा की बात करूं तो या फिर मैं नोरकिया की बात करूं, अगर रबाडा की बात करें, ऋतुराज गायकवाड़ ने 21 गेंदें खेली है, 33 रन बनाए हैं रबाडा के, लेकिन दो बार रबाडा ने इनको आउट किया और नोरकिया की गेंदों पर भी ये दो बार आउट हुए हैं, चौबीस बॉल पर सैंतीस रन बनाकर। तो इतना ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा है ऋतुराज गायकवाड़ का। यहाँ पर बल्लेबाजी में भी आज आपको चेंजेस देखने को मिल सकता है क्योंकि फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही ऋतुराज गायकवाड़ की। फिर आप देखोगे ईशान किशन की बात करूं साउथ अफ्रीका के बॉलर के सामने, अगर रबाडा की बात करूं तो 33 गेंदों पर अट्ठावन रन बनाए हैं ईशान किशन ने रबाडा के, और एक बार आउट हुए हालांकि, लेकिन नोरकिया की गेंदों पर 22 गेंदों पर इक्यावन रन बनाए हैं और एक भी बार आउट नहीं हुए। तो कहने का मतलब जो ईशान किशन है वो बहुत अच्छे से खेलते हैं साउथ अफ्रीका के गेंदबाजों को। फिर श्रेयस अय्यर की मैं बात करूँ तो भैया आप देखोगे रबाडा हो गई या फिर नोरकिया हो गई या फिर तबरीज़ शामसी हो गई, किसी की भी गेंदों पर ये अभी तक आउट नहीं हुए हैं। ये फ्रेंड इन सीरीज़ से पहले का मैं आपको रिकॉर्ड बता रहा हूँ डोमेस्टिक वगैरह का, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। रबाडा की गेंदों पर आप देखोगे पाँच बॉल पर इन्होंने बारह रन बनाए, चार गेंदों पर सात रन नोरकिया की गेंदों पर बनाए और चौदह गेंदों पर बाईस रन इन्होंने शामशी की गेंदों पर बनाए। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ऋषभ पंत की। तो भैया ऋषभ पंत जब भी साउथ अफ्रीका के गेंदबाजों को खेलते हैं तो ये भी एक भी बार आउट नहीं हुए डोमेस्टिक में। चार गेंदों पर छः रन रबाडा की, दो गेंदों पर एक रन नोरकिया की और आठ गेंदों पर दस रन बनाए इन्होंने तबरीज़ शामसी की। अब बात कर लेते हैं डेविड मिलर के बारे में, जो कि प्लेयर बैटल में आप देखोगे डेविड मिलर बहुत कमाल का खेले। तो यहाँ पर अगर आप प्लेयर बैटल में देखना चाहते हो तो आप देखोगे ये सारी चीज़ें मैंने लिखी है। जैसे कि आप देखो युजवेंद्र चहल की चौंतीस गेंदों पर इन्होंने पचपन रन बनाए हैं, लेकिन ये तीन बार आउट कर चुके हैं युजवेंद्र चहल इनको। वहीं पर आवेश खान डेविड मिलर को दो बार आउट कर चुके हैं तीस बॉलों पर पचास रन देकर। तो ये सारी चीज़ें भी आप देख लीजिएगा अगर आप इन चीज़ों को देखना चाहते हैं तो। अब कुछ प्लेयर मैं ऐसे बताने वाला हूं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसमें नाम आता है ईशान किशन का, श्रेयस अय्यर का, रशी वैन डर का, तीनों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज और तीनों काफ़ी अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं। तीनों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करके बना सकते हैं। हेनरिच क्लासेन जब भी खेलते हैं बहुत कमाल की पारी खेलते हैं, लेकिन इनका बल्लेबाजी क्रम थोड़ा नीचे रहता है, लेकिन बल्लेबाजी अगर इनकी आ गई तो एक अच्छे स्कोर में तब्दील कर सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। इंडिया टीम से बात करूं, ईशान किशन, ऋतुराज गायकवाड़ आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर श्रेयस अय्यर है, ऋषभ पंत है, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल, दिनेश कार्तिक, हर्षल पटेल, भुवनेश्वर कुमार, आवेश खान और युजवेंद्र चहल। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आज दो से तीन चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, जैसे अक्षर पटेल की जगह दूसरे गेंदबाज को खिलाया जा सकता है, आवेश खान की जगह दूसरे गेंदबाज को खिलाया जा सकता है। तो ये दो चेंज तो हाई चांस है कि आज हो सकते हैं, इस बात को भी आपको नोट कर कर चलना है। फिर हम बात करें लास्ट मैच की गेंदबाजी की, तो भुवनेश्वर कुमार ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी, चार ओवर में तैंतीस रन देकर चार विकेट निकाले थे। वहीं पर हार्दिक पांड्या को कोई विकेट नहीं मिला था, आवेश खान को कोई विकेट नहीं मिला था। युजवेंद्र चहल ने चार ओवर में उनचास उनपचास रन देकर एक विकेट लिया था। हर्षल ने तीन ओवर में सत्रह रन देकर एक विकेट लिया था। अक्षर ने कोई विकेट नहीं लिया था और ना ही श्रेयस श्रेयस अय्यर ने भी गेंदबाजी की थी, इनको भी कोई विकेट नहीं मिला था। बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका की टीम से, तो यहाँ पर आप देखोगे टेम्बा बाउमा के साथ रिजा हेनरिक आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि क्विंटन डिकॉक की न्यूज़ है नहीं, खेलेंगे या खेलेंगे नहीं खेलेंगे वो टॉस के बाद ही पता चलेगा। फिर ड्वाइन प्रिटोरियस है, Rassie van der Dussen, Heinrich Klaasen, David Miller, Wayne Parnell, Keshav Maharaj, फिर आप देखोगे तबरीज शामसी, एनरिच नोरकिया और कगिसो रबाडा। तो कुछ इस प्रकार देखने को मिल सकती है साउथ अफ्रीका की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। अगर इनकी गेंदबाजी की बात की जाए तो चार ओवर में पंद्रह रन देकर एक विकेट लिया था रबाडा ने, परनेल ने चार ओवर में तेईस रन देकर एक विकेट लिया था, नोरकिया ने चार ओवर में छत्तीस रन देकर दो विकेट लिए थे, प्रिटोरियस ने चार ओवर में चालीस रन देकर एक विकेट लिया था, शामसी को कोई विकेट नहीं मिला था, लेकिन केशव महाराज ने दो ओवर में बारह रन देकर एक विकेट अपने नाम किया था। तो चलिए देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम। दोस्तों टीम बताने से पहले एक बार फिर से याद दिला देता हूँ, टेलीग्राम की लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी और जो गिव अवे चल रहे हैं वो जरूर से ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में ऋषभ पंत का अच्छा ऑप्शन है, हेनरिच क्लासेन का अच्छा ऑप्शन है। दो ऑप्शन मुझे अच्छे लग रहे हैं। अगर पहले साउथ अफ्रीका की बल्लेबाजी होती है तो आप हेनरिच क्लासेन को ले सकते हो, पहले इंडिया की बल्लेबाजी होती है तो आप ऋषभ पंत को ले सकते हो। हालांकि आप किसी कोई भी टॉस के अकॉर्डिंग जा सकते हो, फिलहाल मैं ऋषभ पंत को लेकर चलूँगा। फिर हम बात करें बल्लेबाजी सेक्शन की, तो श्रेयस अय्यर को मैंने लिया है, रशी वैन डर डसन को मैंने लिया है, डेविड मिलर को मैंने लिया है, ईशान किशन को मैंने लिया है और मैंने लिया है टेम्बा बाउमा को। चेंजेस आप करना चाहें तो रिजा हेनरी का अच्छा ऑप्शन है और ऋतुराज गायकवाड़ का अच्छा ऑप्शन है। बल्लेबाज यहाँ पर थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हो। एक ही ऑलराउंडर मैंने लिया है, वो लिया है ड्वाइन प्रिटोरियस को। फिर यहाँ पर अक्षर पटेल का ठीक ठाक ऑप्शन रहेगा, लेकिन वाइनी पटेल अपने के लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। ओनली अट्ठाईस परसेंट लोगों की टीम में बहुत अच्छे गेंदबाज है वाइनी पटेल, डेथ ओवर में भी ये गेंदबाजी कर सकते हैं, तो आप चाहें तो वाइनी पटेल को अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। अब फ्रेंड्स हार्दिक पांड्या को मैंने नहीं लिया क्योंकि इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, लेकिन एक मैं आपको ऑप्शन दूंगा उसके अकॉर्डिंग आप हार्दिक पांड्या को लेकर चल सकते हैं। टॉस के अकॉर्डिंग भी आप जा सकते हैं, वो कैसे जा सकते हो वो मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। फिलहाल मैंने प्रिटोरियस को लिया है। चार गेंदबाज में लेकर चलूँगा, उसमें नाम आता है रबाडा मेरी टीम में आ गई, हर्षल पटेल मेरी टीम में आ गई, भुवनेश्वर को मैंने लिया है और मैंने लिया है नोरकिया को। ऑप्शन की बात करें तो युजवेंद्र चहल का अच्छा ऑप्शन है, तबरीज शामरी ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, केशव महाराज ठीक ठाक ऑप्शन है। यहाँ पर आवेश खान की जगह आज चेंजेस देखने को मिल सकता है, अर्शदीप सिंह को आज मौका मिल सकता है या फिर उमरान मलिक को आज मौका मिल सकता है। आ, किसकी जगह, हाँ यहाँ पर मिल सकता है इनको मौका, वो मिल सकता है आवेश खान की जगह। बाकी ठीक ठाक ऑप्शन है। यहाँ पर आप क्या चेंजेस कर सकते हो, यहाँ पर आप सेफ जाना चाहें तो आप भुवनेश्वर कुमार या फिर हर्षल पटेल की जगह हार्दिक पांड्या को अपनी टीम में लेकर चल सकते हो। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। फ्रेंड्स, टीम का प्रीव्यू देखने से पहले एक ज़रूरी काम आपको करना है, वो ये करना है, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो सबसे पहले जाकर हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए। टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से पैंतीस हज़ार आठ सौ यूज़र हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। लगभग आज पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा के गिव अवे टेलीग्राम पर चल रहे हैं, बिल्कुल फ्री में खेलकर आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। तो दोस्तों मेरी जो टीम रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। Rishabh Pant, David Miller, Temba Bavuma, Rassie van der Dussen, Shreyas Iyer, Ishan Kishan, Pretorius, Bhuvneshwar Kumar, Harshal Patel, Rabada और नोरकिया। आज फ्रेंड जो गेंदबाज गेंदबाजों को थोड़ी यहाँ पर आज ज़्यादा मदद मिल सकती है। क्या चेंजेस आप कर सकते हो, एक गेंदबाज आप कम करके यहाँ पर हार्दिक पांड्या को ले सकते हो या फिर मिलर की जगह आप हार्दिक पांड्या को ले सकते हो अगर रिस्क रिस्क लेना चाहे तो। हार्दिक पांड्या को भरोसा नहीं कि वो गेंदबाजी करेंगे या नहीं करेंगे और बल्लेबाजी उनकी थोड़ी बहुत नीचे आती है, तो चॉइस आपकी, आपको लेना है या नहीं लेना। मैं भी डिसाइड करूँगा टॉस के बाद में कि मैं लूँगा या नहीं लूँगा। मैं थोड़ा सेफ जाना पसंद करूँगा क्योंकि इंडिया के जो मुकाबले होते हैं थोड़े से रिस्की मुकाबले होते हैं, हालांकि विनिंग हमारी कमाल की होती है। वो सारी विनिंग आप टेलीग्राम पर जाकर देख सकते हो, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much.